यो व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल है? आप सभी को दिल से वेलकम करते हैं fakepixel skyblock के एक और न्यू वाले वीडियो पर। इस वाले एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं fakepixel के slayer के बारे में। बहुत सारी भाइयों को शायद से नहीं पता होगा slayer होता क्या है, आखिर हम लोग slayer क्यों करते हैं। इस सारे इस वाले एपिसोड में हम लोग बात करेंगे और साथ ही साथ मैं कुछ टिप्स एंड ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप slayer वगैरह ईजिली कर सकते हो। आ, साथ ही साथ मैं के आर भाई के साथ अभी फ़िलहाल जस्ट जाने वाला हूँ और हम लोग फिर आ, जो है वो slayer करने वाले हैं। ओके, सबसे पहली बात कि ये slayer होता क्या है। जिससे आपने देखा होगा कुछ भी आप मॉब वगैरह को मारते हो तो उससे कुछ ड्रॉप वगैरह मिलता है। सेम एज लाइक ये भी वैसा ही है, जस्ट इसमें कुछ एक्स्ट्रा चेंजिंग किया गया है। इसमें भी आपको मॉब मारना होता है, बट आपको सबसे पहले एक्टिवेट करना होगा कि आप किस लेवल के मॉब को मारना चाहते हो, फिर उसके हिसाब से आपको रिवार्ड मिलता है। रिवार्ड के तौर पर slayer एक्सपी मिलेंगे, जिससे आप नए नए वेपन, आर्मर, बो वगैरह अनलॉक कर सकते हो। इससे क्या होगा, ये सारे जो बो हैं वो slayer में तो काम देंगे, साथ ही साथ इसके अलावा और भी कहीं भी लोकेशन चल जाओगे तो भी आप ये बो को यूज कर सकते हो। हाँ, ये बात हो सकता है कि उसमें कहीं दूसरी जगह पे जाओगे तो थोड़ा कम डैमेज दे देगा या आर्मर वगैरह कम हेल्थ देगा, बट कहीं ना कहीं आपको अच्छा चीज़ें जो है वो देने वाली है। अब लाइक that हम लोग zombie slayer की बात करते हैं। तो zombie slayer में होता क्या है कि अगर आप रेसिपीज़ वगैरह में slayer में आ, आपको दिखाऊं तो आप यहाँ पर रेवेनेंट मिनियन बना सकते हो। ये गाइस नॉर्मल आप क्राफ्ट नहीं कर सकते हो जब तक कि आप slayer का कलेक्शन लेवल वन कंप्लीट ना करो। अगर आप वांड ऑफ हीलिंग चाहते हो, ये सारे जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ आपको slayer में मिलते हैं। अगर आप ये सारे अनलॉक नहीं किए हो तो आप अगर आपके पास है तो भी आप इसे यूज नहीं कर सकते हो। तो आप आ, आसान भाषा में अगर आप जानना चाहते हो तो slayer हम लोग इसलिए करते हैं क्योंकि slayer के कलेक्शन में बहुत सारे नए नए आर्मर, सॉर्ड, बो वगैरह जो है, वांड वगैरह हमें देखने को मिलता है। इससे हम लोगों जो है वो पीवीपी वगैरह या dungeons वगैरह या कुछ भी मॉब को मारने में या फिर कॉम्बैट फाइट वगैरह करने में काम देता है। ओके, तो जैसे वांड वगैरह चाहिए, रिंग वगैरह चाहिए, इससे क्या होगा कि आप जब zombie वगैरह से फाइट लोगे तो आपका कम डैमेज ले जो है वो आप ले लोगे। रेवेनेंट फेल्चियन वगैरह ये सारी चीज़ें मिलती है, तो इस वजह से हम लोग slayer करते हैं ताकि इसके कलेक्शन में बहुत सारे नए नए चीज़ें हैं वो हम लोग इसे यूज कर सकें, बस यही है। अगर ज़ॉम्बी वगैरह slayer वगैरह मारने से अगर हमें कुछ नहीं मिलता तो कोई भी बंदे जो हैं वो slayer नहीं करते, ज़ॉम्बी को नहीं मारते। तो इस वजह से कहीं ना कहीं यहाँ पर बहुत सारे अच्छे अच्छे चीज़ें, कम लेवल के नहीं, आपको हाई लेवल वाले अच्छे अच्छे ऐसा ऐसा आर्मर, ऐसा ऐसा स्वॉर्ड आपको मिलेगा जिससे कि आप अच्छे खासे ज़ॉम्बी को जो है वो हरा सकते हो। सेम एज गाइस dungeons भी ऐसे ही है, dungeons में और ज़्यादा हाई लेवल वाले वेपन आर्मर आपको देखने को मिलते हैं। I hope, मैं ये उम्मीद करके चल रहा हूँ कि आपको slayer के बारे में पता चल गया होगा। देखो zombie slayer करोगे तो अलग आर्मर अलग स्वॉर्ड मिलेगा, आ, अगर wolf slayer करोगे तो अलग आर्मर अलग स्वॉर्ड मिलेगा। साथ ही साथ स्पाइडर करोगे, ब्लेज slayer करोगे तो उसमें अलग अलग आइटम मिलेंगे, एक ही आइटम नहीं मिलता है, सब में सबका कलेक्शन में अलग अलग चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। एक और चीज़ मैं यहाँ पर मेंशन कर देना चाहता हूँ, अगर आप slayer करते हो तो इसमें पैसा लगता है एक्टिवेट करने के लिए। जैसे मैं आपको अभी बोला कि नॉर्मल आप एक्टिवेट नहीं कर सकते हो, ओके, इसे पैसा लगता है। तो जैसे आप पैसा लगा के एक्टिवेट करोगे, इसके बाद आपको कुछ टास्क देगा कि आपको जैसे zombie slayer आपने एक्टिवेट कर दिया तो आप क्या करोगे, उसके बाद मान लो वो टास्क आपको देगा सौ ज़ॉम्बी मारना है तभी जाके वो बॉस स्पॉन होगा, या पचास ज़ॉम्बी मारना है, या जो भी टास्क है, जैसे जैसे आप लेबल करोगे zombie slayer वैसे वैसे आपको टास्क मिलता है। रेयर ड्रॉप में भी अच्छे अच्छे आइटम मिलेंगे और वो आइटम आप बाज़ार में जाके अच्छे खासे रेट में, जैसे फॉल फ्लैश वगैरह जो है वो अच्छे खासे रेट में आप बेच सकते हो। तो यहाँ पर हम लोग के आर भाई के साथ आए हैं और के आर भाई के पास मेडॉक्स फ़ोन नहीं है। ये मेडॉक्स फ़ोन होता क्या है कि जब भी आप slayer एक्टिवेट करोगे तो नीचे में ये जो मेडॉक्स the slayer NPC है, इसके यहाँ आके आपको बार बार पैसा और जो है वो एक्टिवेट करना होगा। मान लो अगर आपने वुल्फ करके, वुल्फ का कलेक्शन पे ये बेट फ़ोन एक आता है, आपको वहीं से आप कॉल कर सकते हो इस बंदे को कि भाई मेरा एक slayer एक्टिवेट कर दो, तो ये बंदा एक्टिवेट कर देगा। तो इसके लिए आपको वुल्फ करना होगा। जैसे अभी के केस में के आर भाई के पास वो फ़ोन नहीं है, मेरे पास वो फ़ोन है, अगर मैं उसे देता भी हूँ तो वो भाई साहब यूज़ नहीं कर पाएंगे। जैसे कि मैं बोला अगर आपका कलेक्शन वगैरह अनलॉक नहीं हुआ है तो आप इसे नहीं यूज़ कर सकते हो, तो ये थोड़ा सा दिक्कत हो गया है। तो अब हम लोग चलने वाले हैं ज़ॉम्बी भाई को जो है मैं हेल्प करने वाला हूँ। तो देख लो आप नॉर्मल आर्मर वगैरह, ऐसा आर्मर जिसमें जैसे कि इस भाई का हेल्थ जो है वो 700 से 800 है, तो कोई भी आप आर्मर 700 से 800 अगर आप पहनते हो तो आराम से मुझे लगता है टी थ्री बॉस को मार सकते हो। ओके, साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप यहाँ जैसे लाइक कोई भी कॉम्बैट वाला टाइगर पेट अगर आप लेते हो तो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात हो जाएगी। ओके, तो अगर आपको हाँ यहाँ पर हेल्प चाहिए zombie slayer टी फोर तक मैं हेल्प कर सकता हूँ, बाकी वुल्फ वगैरह स्पाइडर और ज़ॉम्बी, ये तीन चीज़ में अगर हेल्प चाहिए तो मैं जब भी रहूँगा हमेशा गाइस आपको हेल्प कर दूँगा, ठीक है। तो इसके लिए टेंशन नहीं लेना है। तो के आर भाई जो है वो एक्टिवेट करके आ चुके हैं, हम लोग भी वैसे एक्टिवेट किए हैं। और इसके बाद मैं जस्ट आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप यहाँ पर जस्ट किल करोगे, जैसे आपका किल काउंट होगा, कंप्लीट होगा, इसके बाद आपका बॉस यहाँ पर स्पॉन हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं के आर भाई का बॉस को मार दिया क्योंकि मैं उसे कैरी करने के लिए ही आया था, और साथ ही साथ मैं अपने बॉस को भी यहाँ पर जल्दी से मार लेता हूँ। ओके, मैं बॉस को शायद से टी फोर वाला बॉस को पाँच सेकंड, हाँ अप्रोक्स वही पाँच सेकंड या सात सेकंड के आसपास मैं मैं मार देता हूँ। इसके साथ ही बहुत सारे भाई लोग जो हैं वो चॉकलेट डिनर वाला जो चॉकलेट इवेंट है ना, वो भी आप जो है वो बोलते हो। तो फिलहाल मैं खेला नहीं हूँ, मैं थोड़ा सा एक्सप्लोर करूँगा, उसके बाद मैं आपको बता दूँगा कैसे आप खेल सकते हो, या फिर उससे भी आप शायद अच्छे अच्छे आइटम हैं जो कि money making आप ईजिली तरीके से उसे कर सकते हो। ओके, सो यहाँ पर हम लोगों का बॉस ख़त्म हो चुका है। अब हम लोग जाने वाले हैं वुल्फ, क्योंकि क्यार भाई जो हैं उन्हें यहाँ पर वुल्फ करना होगा। अब रही बात वुल्फ हम लोग क्यों कर रहे हैं, वुल्फ में जैसे मैं बोला आपको बेड फ़ोन मिलेगा, या फिर अगर आपको दस पंद्रह हज़ार व हेल्थ, ओके अभी मेरा हेल्थ आप देख सकते हैं ज़्यादा नहीं, एक हज़ार बारह सौ के आसपास है। बट अगर आपको ऐसा आर्मर चाहिए जो जिसका हेल्थ दस से पंद्रह हज़ार तक हो, तो वो आर्मर आपको मिलेगा wolf slayer जब आप करोगे तो आ, कलेक्शन नंबर थ्री पर मिलता है शायद से। तो इसके लिए आपको जस्ट जो मेडॉक्स द बार था अगेन आपको एक्टिवेट करना होगा। वुल्फ करना चाहते हो तो वुल्फ को एक्टिवेट करना होगा, और इसके बाद जस्ट आगे साइड जैसे मैं यहाँ पर हूँ वैसे ही आपको आना होगा। तो अभी के लिए के आर भाई जस्ट एक्टिवेट करने गए हैं, और इसके बाद अभी हम लोग यहाँ पर जो है वो जस्ट तुरंत जाने वाले हैं, भाई का मैं हेल्प करने वाला हूँ। इन भाई का पेट फ़ोन एक्चुअली अनलॉक करना है, और साथ ही साथ मैसिव आर्मर भी भाई को अनलॉक करना है, इनके पास है। तो जैसे मैं बोला अगर आप कलेक्शन अनलॉक नहीं किए हो तो फिर आप उसे यूज़ नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पर के आर भाई के लिए दिक्कत हो गया है, सो इस वजह से उनको कहीं ना कहीं अब जो है वो वुल्फ करना होगा। वुल्फ में भी आपको अच्छे सोर्ड और अच्छे आर्मर जो हैं वो आ जाते हैं, तो आप चाहें तो wolf slayer भी कर सकते हो। तो अभी फ़िलहाल के लिए जैसे ही ये कंप्लीट होगा ना, तो मैं के आर भाई को बोलूँगा वो एक मस्त वाला आर्मर पहनेंगे। आप लाइव प्रूफ देख सक देखोगे कि कैसे आप अच्छे अच्छे खासे हेल्थ उससे आप इंक्रीज कर सकते हो। तो फ़िलहाल इसमें कुछ नहीं, सेम वही बेसिक स्टेप्स है। आपको क्या करने होंगे, सिंपल एक्टिवेट करने होंगे और उसके बाद जो है इसमें वुल्फ को मारने होंगे। ऐसा नहीं करना वुल्फ एक्टिवेट करके ज़ॉम्बी मारने जाना, ज़ॉम्बी एक्टिवेट करके वुल्फ, तो वो इंक्रीज़ नहीं होगा, ठीक है, वो काम देने वाला नहीं है। बाकी कलेक्शन वगैरह में आपको ओ आर बी वगैरह, टेलिस्मैन वगैरह, बेड फ़ोन, लेजेंड्स वगैरह बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। टेलिस्मैन से क्या होगा, आपका टेलिस्मैन से आप अपना डैमेज इंक्रीज़ कर सकते हैं, इंटेलिजेंस वगैरह इंक्रीज़ होता है। तो जितनी सारे टेलिस्मैन आप रखना चाहते हो, जितना ज़्यादा मिले, जितना भी नए नए टेलिस्मैन मिले कहीं पर भी कोई भी skyblock में, सब आप रखा करो, जिससे क्या होगा कि आपका डैमेज इंटेलिजेंस वगैरह जो है वो बढ़ जाए। तो अभी के केस में बस मैं यहाँ पर नॉर्मल वही रेवेनेंट आर्मर ही यूज़ कर रहा हूँ और हाथ में जो है वो फायर वेल वांड। ये फायर वेल वांड मुझे कहाँ से मिला, मैं ऑक्शन से बाय किया हूँ। ब्लेज जो है वो मारने से, ब्लेज वाला जो इलाका है ना वहाँ जाने से अगर आपका वन मिलियन डैमेज है तो आप जो है वो रेयर ड्रॉप में ये फायर वेल वांड मिलता है। तो इस वजह से फ़िलहाल के लिए मेरे केस में यहाँ पर आ, मैं अभी तक वन मिलियन डैमेज तो नहीं है भाई, मेरा एक लाख डैमेज है, दस लाख डैमेज नहीं है। जब हो जाएगा तो देखा जाएगा। तब गाइस फायर वेल वांड अगर मुझे रेयर ड्रॉप में मिलता है तो मैं ज़रूर ऑक्शन वगैरह में सेल करूँगा। इसका रेट गाइस पचास मिलियन, मतलब चालीस से ऊपर आप चालीस से साठ मिलियन के आसपास भी के बीच में आपको मिल जाएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ये एक सर्कल के टाइप से एक आग छोड़ेगा और इसका जो डैमेज है वो एक लाख पच्चीस हज़ार बीस हज़ार के आसपास दे रहा है। बाकी मैं ज़्यादा ये यूज़ करने के लिए माना लगता है, तो मैं क्या किया हूँ, माना सेविंग करने के लिए और ज़्यादा माना मिले बोल के मैं सी पेट यूज़ किया हूँ। पेट भी आप यूज़ करते हो तो आपका डैमेज, डिफेंस, हेल्थ, इंटेलिजेंस सब टाइप से बढ़ता है। बट आपको यहाँ पर चूज करना होता है कि आप कौन सा पेट आप यूज कर सकते हो, ठीक है। और अभी के केस में मैं सीप यूज़ कर रहा हूँ। जल्दी से यहाँ पर के आर भाई का कंप्लीट करवाते हैं और इसके बाद मैं के आर भाई को जल्दी से बोलता हूँ कि वो अपना मेसिव आर्मर मस्त टाइप से पहने और आपको दिखा दें। ओके, सो यहाँ पर ये भाई का जो है वो जस्ट यहाँ पर किल हो चुका है। टी फोर का वुल्फ, ओके बॉस जो होता है 1.2 मिलियन के आसपास, मैं उसे मार दिया। अब यहाँ पर भाई जल्दी से पहनने वाले हैं। ऑल राइट, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो भाई है इसका हेल्थ दस हज़ार जो है हो चुका दस हज़ार एक सौ अस्सी के आसपास, जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है भाई। ओके, लेकिन इसमें डिफेंस थोड़ा सा कम मिलता है, बट अगर आप सेमन वगैरह शॉट यूज़ करते हो वुल्फ मारने के लिए तो आपका हेल्थ हर समय इन वैसे भी इंक्रीज होते जाएगा। तो दस हज़ार हेल्थ काफ़ी ज़्यादा होता है भाई। ओके, मैं एक हज़ार हेल्थ में टी फोर को मार रहा हूँ, तो आप सारे भाइयों के लिए नॉर्मल भी बंदे, अगर आप नॉर्मल भी सोड है तो दस हज़ार हेल्थ वाला अगर आर्मर आपको मिल जाएगा तो आप इजीली कर सकते हो। तो वुल्फ के लिए अगर आपको दस हज़ार हेल्थ वाला आर्मर चाहिए तो आपको यहाँ पर ज़रूर से ज़रूर के आर भाई के जैसे ही आपको मैसिव आर्मर अनलॉक करना होगा और उसे क्राफ्ट करना होगा, या फिर आप चाहे तो बाद में बाय वगैरह करके इसे कर सकते हो। ओके, सो ये था जस्ट एक बेसिक, जो कि आप अगर slayer नहीं जानते थे या फिर अगर आप हेल्थ वाले कुछ सोच रहे थे ज़्यादा हेल्थ वाले, तो ये आर्मर आपको काम देगा। हाँ, एक और चीज़, ये जो मैसिव आर्मर है दस हज़ार हेल्थ वाला, ये जब आप टी फोर मारोगे तब भी काम देता है, बट आ, मैं सजेस्ट करूँगा एक बंदा कैरी करने के लिए रखे रहो जो आपको सपोर्ट कर सके। मे बी इन केस अगर आपका सोर्ड का डैमेज अगर थोड़ा कम है तो कैरी ज़रूर कर देगा। ओके, बाकी नॉर्मल आर्मर में होता क्या है कि आप हो सकता है कि one shot two shot kill हो सकते हो, बट ये आपको थोड़ा सा समय देता है कि आप बच जाओ, क्योंकि अगर आपको थोड़ा सा भी समय मिलता है टी फोर करने के लिए, सॉरी टी फोर से बचने के लिए, तो आप ईज़िली या फिर कोई भी बंदा जो है वो ईज़िली मुझे लगता है चार पाँच शॉट में तो मार ही देगा। बहुत सारे बंदे वन शॉट किल करते हैं, बट मुझे लगता है अगर आप पाँच सेकंड इससे सात सेकंड या दस सेकंड भी बच जाते हो तो ईज़िली मार जो है वो कोई ना कोई भी जो भी बंदा होगा टी फोर जो भी करने सकता होगा वो ईज़िली गाइज मुझे लगता है दस सेकंड में ईज़िली मार देगा। तो हाँ, दस हज़ार हेल्थ वाले के लिए आपको वुल्फ slayer करना होगा। तो ये होते हैं गाइस slayer, जिसमें आपको जब आप चेक करोगे तो अच्छे अच्छे आइटम, सॉर्ड, वांड वगैरह बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी, जो कि आपको और जगह भी काम देने वाला है। जैसे ये भाई अभी दस हज़ार हेल्थ वाला मैसिव आर्मर पहने हैं, अगर ये बाहर जाता है तो ये जो हेल्थ है ये घट के छः हज़ार होगा, तो जो कि मुझे लगता है छः हज़ार हेल्थ भी काफ़ी ज़्यादा होता है। ओके, तो छः हज़ार हेल्थ में भी आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। आई होप, उम्मीद करते हैं आपको slayer के बारे में पता चल गया होगा। साथ ही साथ हम लोग क्यों अनलॉक करते हैं, क्योंकि नए नए आइटम मिलते हैं, नए नए आर्मर शॉट वगैरह मिलते हैं, इसलिए हम लोग करते हैं, जिससे आप आ, कुछ भी मॉब वगैरह को मारने में आसानी हो। enderman slayer वगैरह सब चीज़ सबके कलेक्शन में ऐसे ही आपको देखने को मिल जाएगा। ओके, तो या चलो गाइस मिलते हैं इसी तरीके के और भी बेहतरीन वाले वीडियोस के साथ। अभी के लिए good bye and love you all.